आज हम आपको बता रहे हैं प्रसिद्ध टेलीविजन actress Rajshri Rani के बारे में। Rajshri Rani एक भारतीय टेलीविजन एक्ट्रेस हैं जो टेलीविजन सीरियल सुहानी सी एक लड़की, मधुबाला, इक्यावन और इमली के लिए जानी जाती हैं। Rajshri Rani का जन्म 8 दिसंबर उन्नीस सौ सतासी को उत्तर प्रदेश के फतेहपुर में हुआ था। उनके पिता का नाम विष्णु शुक्ला और मां का नाम सियावती शुक्ला है। राजश्री अपने माता-पिता की इकलौती पुत्री है। उन्होंने अपनी प्रारंभिक शिक्षा गवर्नमेंट गर्ल्स इंटर कॉलेज से प्राप्त की थी, जिसके बाद उन्होंने कानपुर के क्राइस्ट चर्च कॉलेज से ग्रेजुएशन किया था। Rajshri Rani ने 2008 में कास्टिंग डायरेक्टर विनीत पांडे से विवाह किया था और पाँच साल बाद 2014 में उन दोनों का तलाक हो गया था। बाद में उन्होंने 2020 में सीरियल सुहानी सी एक लड़की के एक्टर gaurav mukesh से विवाह किया। राजश्री ने अपने करियर की शुरुआत वर्ष 2012 में सीरियल मधुबाला से की थी, जिसमें वो एक बहुत छोटे से रोल में नजर आई थीं। उसी वर्ष 2012 में उन्होंने डीडी नेशनल के बिन बिटिया स्वर्ग अधूरा में लक्ष्मी की बहन पल्लवी की भूमिका भी निभाई। इसके साथ ही उन्होंने एक किरण रोशनी की, सावधान इंडिया, हॉन्टेड नाइट्स और सीआईडी जैसे शो में एपिसोडिक रोल निभाए। 2014 में उन्होंने टेलीविजन सीरियल सुहानी सी एक लड़की में सुहानी की मुख्य भूमिका निभाई थी। इस सीरियल के माध्यम से उन्हें टेलीविज़न की दुनिया में प्रसिद्धि मिली थी। इस शो से वे लगातार तीन सालों तक जुड़ी रही। 2017 के बाद वे इक्यावन और ये जादू हैं जिनका सीरियल में नजर आ चुकी हैं। वे कलर्स टीवी की सीरियल नमक इश्क का में रूपा रौनक राजपूत के रूप में नजर आ चुकी हैं। वर्तमान में वो स्टार प्लस की शो इमली में अर्पिता राठौर की भूमिका में नजर आ रही हैं। सीरियल इमली में सुम्बुल तौकीर खान और fahmaan Khan मुख्य भूमिका में नजर आते हैं। इस सीरियल में उनके पति gaurav mukesh जैन भी नजर आते हैं, जो सीरियल में अर्पिता राठौर के पति सुंदर की भूमिका निभाते हैं।